केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने की त्रिपुरा के सीएम के साथ ब्रू समझौते के कार्य की समीक्षा। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने 14वें दिन कोच्चि में शुरू की भारत जोड़ो यात्रा, सचिन पायलट भी हुए शामिल। ये समय युद्ध का नहीं, यूक्रेन वॉर पर पीएम मोदी की पुतिन को सलाह की फ्रांस के राष्ट्रपति ने यूएनजीए से की तारीफ। यूपी में हिमाचल तक बारिश के आसार, कुछ राज्यों में तेज हवाओं के साथ बिजली गिरने का अलर्ट। पहले T20 में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराया, वेड ने तूफानी बैटिंग से पलटा मैच। नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं prime TV. रुक करते हैं उत्तर प्रदेश की खबरों की ओर। Maharajganj के अंबेडकर नगर मोहल्ले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के जन्मदिन से शुरू सेवा पखवाड़ा के तहत केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी, जिला अध्यक्ष परदेसी रविदास, सदर विधायक जयमंगल कनौजिया और नगर पालिका अध्यक्ष कृष्ण गोपाल जायसवाल ने झाड़ू लगाकर सफाई की। इस अवसर पर केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी ने कहा कि स्वच्छता का उद्देश्य केवल आसपास की सफाई करना ही नहीं, बल्कि नागरिकों की सहभागिता से कचरा मुक्त वातावरण बनाना, एक स्वच्छ भारत का निर्माण करना है। इसके साथ ही उन्होंने लोगों को अपने घरों के आसपास सफाई करने की शपथ दिलाई। गाजीपुर में केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी दौरे पर रहीं। उन्होंने सैदपुर तहसील के मलिकपुर गांव में अमृत सरोवर का निरीक्षण किया और उन्होंने इस दौरान कहा कि केंद्र सरकार द्वारा पर्यावरण संरक्षण के लिए चलाई जा रही महत्वपूर्ण योजनाओं में नमामि गंगे योजना के बाद अमृत सरोवर का स्थान है। अमृत सरोवर के से वर्षा जल संचयन और प्राकृतिक संरक्षण का महत्वपूर्ण कार्य भारत सरकार द्वारा किया जा रहा है। इसके साथ ही मीडिया से बातचीत में विपक्ष पर भी जमकर निशाना साधा।
देखिए, सरकार आपके द्वार कार्यक्रम आप सब सुनते होंगे, तो बिल्कुल ये आदरणीय प्रधानमंत्री जी की सोच है।
सरकार सिर्फ शासन के पास ही लोग ना पहुंचे बल्कि लोगों तक भी शासन पहुंचे। और आज जिले की समीक्षा बैठक सैदपुर तहसील में की गई और हर एक विभाग की समीक्षा की गई। कुछ विभाग के कार्य संतोषजनक थे, किसी के कुछ कम थे। तो ये एक लोगों को ये कहा गया है कि जो भी विभाग, बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं जिनके द्वारा संतोषजनक कार्य हुए हैं।
गाजीपुर के केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी दौरे पर रहीं। उन्होंने सैदपुर तहसील के मलिकपुर गांव में अमृत सरोवर का निरीक्षण किया और उन्होंने इस दौरान कहा कि केंद्र सरकार द्वारा पर्यावरण संरक्षण के लिए चलाई जा रही महत्वपूर्ण योजनाओं में नमामि गंगे योजना के बाद अमृत सरोवर के स्थान है। अमृत सरोवर के माध्यम से वर्षा जल संचयन और प्राकृतिक संरक्षण का महत्वपूर्ण कार्य भारत सरकार द्वारा किया जा रहा है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता पवन हमसे जुड़ेंगे। पवन, केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने दौरा किया है, क्या कुछ जानकारी है इसको लेकर?
जी, हम आपको बता दें कि एक दिवसीय केंद्रीय मंत्री अन्नपूर्णा देवी का जनपद गाजीपुर के सैदपुर तहसील में दौरा था, जिसमें केंद्रीय मंत्री ने बताया कि आज जिले के अधिकारियों के साथ योजनाओं की समीक्षा बैठक सैदपुर तहसील में किया गया। कई विभागों के कार्यों से संतुष्टि जताई तो वहीं कई विभागों के कार्यों से नाराजगी जाहिर की। विभागों को उस समय पर कार्य पूरा करने का निर्देश दिया तथा साथ ही आने वाले लोगों की समस्याओं पर विशेष ध्यान देने का निर्देश दिया।
जी धन्यवाद पवन तमाम जानकारियों के लिए। देवरिया में सपा नेता संगम यादव का ऑडियो जमकर वायरल हो रहा है। जानकारी के मुताबिक किसी वर्कशॉप कर्मचारी को फोन पर धमकाते हुए सपा नेता नजर आ रहे हैं। वहीं गाड़ी ठीक कराने को लेकर भड़के सपा नेता फोन पर अपने आप को सपा का राष्ट्रीय सचिव बताते वर्कशॉप में सभी कर्मचारियों को फूंक देने की बात कही, जिसके बाद ऑडियो वायरल होते ही वर्कशॉप कर्मचारी के तहरीर के आधार पर पुलिस ने केस दर्ज कर लिया। क्या है पूरा मामला, आइए सुनते हैं।
देवरिया में सपा नेता संगम यादव का ऑडियो जमकर वायरल हो रहा है। जानकारी के मुताबिक किसी वर्कशॉप कर्मचारी को फोन पर धमकाते हुए सपा नेता नजर आ रहे हैं। वहीं गाड़ी ठीक कराने को लेकर भड़के सपा नेता फोन पर अपने आप को सपा का राष्ट्रीय सचिव बताते वर्कशॉप में सभी कर्मचारियों को फूंक देने की बात कह रहे हैं, जिसके बाद ऑडियो वायरल होते ही वर्कशॉप कर्मचारी के तहरीर के आधार पर पुलिस ने केस दर्ज किया है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता रवि रावत हमसे जुड़ेंगे। रवि, देवरिया में सपा नेता संगम यादव का ऑडियो वायरल हो रहा है जिसमें वो धमकाते हुए नजर आ रहे हैं, पूरा मामला क्या है?
बता दें कि यह देवरिया जनपद के पूर्वा मेहरा के रहने वाले हैं संगम यादव, जो सपा के एक वरिष्ठ नेता माने जाते हैं और वह गालियों की बौछार करते नजर आ रहे हैं ऑडियो में और एक वर्कशॉप कर्मचारी को फूंक देने की बात करते हैं और गालियों की ताबड़तोड़ बौछार हो रही है, जिसपे पुलिस ने वर्कशॉप कर्मचारी के तहरीर के आधार पर विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज कर आगे की कार्रवाई में जुट गई है।
जी धन्यवाद रवि तमाम जानकारियों के लिए। संभल जिले में अपने विवादित बयानों के लिए पहचाने जाने वाले समाजवादी पार्टी के सांसद शफीकुर रहमान ने प्रदेश में बच्चा चोरी के शक में सामने आ रही मारपीट की घटनाओं को लेकर बीजेपी सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि सूबे और पूरे मुल्क में सरकार के इंतजाम सही नहीं है, क्योंकि सरकार को सिर्फ 2024 के चुनाव जीतने की फिक्र है।
उनका कहना सही नहीं है। वो इसमें ये जो कुछ भी कह रहे हैं, सबूत हमारे पास मौजूद हैं कि मुल्क के अंदर किस कदर बदइंतज़ामी है, गड़बड़ है, हालात ख़राब है। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की जाती है तो उस पर उनकी ज़ुबान नहीं खुलती और उसको नूपुर शर्मा और नवीन जिंदल को उसको सज़ा नहीं दी जाती, बल्कि इसमें वो अपनी पार्टी की बुनियादों।
अलीगढ़ में 2 दिनों से हो रही बारिश शहर के लिए मुसीबत बनी हुई है। पूरे शहर की सड़कों को लेकर घर, स्कूल तक प्रशासनिक भवन जलमग्न हो चुके हैं, जिससे आम जनमानस को पैदल ही नहीं वाहनों से भी निकलना दूभर हो गया है। वहीं नगर आयुक्त अमित ओसरी ने कहा, शहर का चार्ज संभालते ही कहा कि जलभराव की समस्या से निपटना पहली प्राथमिकता होगी।
नोएडा के जलवायु विहार में दीवार गिरने के मामले में प्राधिकरण के दो ठेकेदारों पर मुकदमा दर्ज किया गया है। जानकारी के मुताबिक सुंदर यादव पर गुल मोहम्मद के खिलाफ सेक्टर 20 पुलिस ने आईपीसी 304, 337, 338 व बाल श्रम अधिनियम की धारा में मुकदमा दर्ज किया है। इसके साथ ही गुल मोहम्मद को पुलिस ने गिरफ्तार किया है और ठेकेदार सुंदर यादव की तलाश में छापेमारी कर रही है।
इसमें दो व्यक्तियों के विरुद्ध अभियोग पंजीकृत हुआ है। उसमें एक व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया गया है जिसका नाम गुल मोहम्मद है। दूसरे अभियुक्त की तलाश की जा रही है, उसे भी शीघ्र ही हम लोग गिरफ्तार कर लेंगे। और इसमें अभियुक्तगण के विरुद्ध 304, 337, 338 और बाल श्रम अधिनियम के अंतर्गत अभियोग पंजीकृत किया गया है। अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है।
इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता सुशांत हमसे जुड़ेंगे। सुशांत, नोएडा के जलवायु विहार में बड़ा हादसा हुआ था, दीवार गिरी है, जिसके बाद पुलिस ने बड़ा एक्शन लिया है और दो लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। क्या कुछ जानकारी है इसको लेकर?
जी बिल्कुल, नोएडा के सेक्टर 20 थाना क्षेत्र में जलवायु विहार में कल एक बहुत बड़ी घटना हुई थी जिसमें 4 लोगों की मृत्यु हो गई थी। उस दौरान ही जो जिन्हें टेंडर के थ्रू जो नोएडा अथॉरिटी द्वारा जो कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था दो ठेकेदारों को, उन दोनों के खिलाफ पुलिस ने 327, 326 में कार्रवाई करी है और उन्हें अरेस्ट करके एक को जेल भेज दिया गया है और दूसरे की जांच अब भी जारी है। जी।
सुशांत, तमाम जानकारियों के लिए। राजधानी लखनऊ के पारा थाना क्षेत्र के ग्राम सलीमपुर पतौरा में मकान अवैध केमिकल फैक्ट्री में आग लग गई, जिसकी सूचना के बाद मौके पर जिलाधिकारी सूर्यपाल गंगवार घटनास्थल पहुंचकर मामले का जायजा लिया। बता दें कि इस आगजनी में एक शख्स की मौत हो गई, जिसके परिजनों को जिलाधिकारी ने कृषक बीमा योजना के तहत तत्काल 5 लाख रुपए की सहायता उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। ग्रेटर नोएडा में जेवर थाना क्षेत्र की पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई, जिसमें 25,000 रुपए की इनामी बदमाश विकास को गोली लगी है। गोली लगने से बदमाश घायल हो गया, जिसे इलाज के लिए पुलिस ने जिला अस्पताल में भर्ती कराया है। इसके साथ ही पुलिस ने बदमाश के पास से बाइक, तमंचा, कारतूस भी बरामद की है। जानकारी के मुताबिक हिस्ट्री शीटर बदमाश ज्ञानेंद्र की हत्या के मामले में फरार चल रहा था।
Maharajganj के सोनौली में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा अवैध मादक पदार्थों के ऊपर कार्रवाई के सख्त निर्देश देने के बाद पुलिस और एसएसबी की टीम ने जगह पर छापेमारी कर 165 ग्राम हीरोइन के साथ 4 अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है। बरामद हीरोइन की अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमत लगभग 1.5 करोड़ रुपए बताई जा रही है। पुलिस पकड़े गए चोरों अभियुक्तों के खिलाफ एनडीपीएस एक्ट में मुकदमा दर्ज कर जेल भेजने की कार्रवाई कर रही है।
श्रीमान पुलिस अधीक्षक Maharajganj के निर्देशन एवं अपर पुलिस अधीक्षक Maharajganj के कुशल नेतृत्व में इंडो नेपाल बॉर्डर पर मादक पदार्थों की तस्करी के विरुद्ध चलाए गए अभियान के क्रम में कल एसएसबी और सोनौली थाना पुलिस की संयुक्त टीम द्वारा कई स्थानों पर छापेमारी की गई, जिसमें चार भिन्न स्थानों से चार अभियुक्त पकड़े गए हैं, जिनके पास से कंसिडरेबल मात्रा में मादक द्रव्य बरामद हुए हैं।
सीतापुर में सकरन ब्लॉक के ग्राम अंदुपुरम में घर से चारा घास काटने गए 15 साल के युवक का शव नाले में मिलने से क्षेत्र में सनसनी फैल गई। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पंचनामा भर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। जानकारी के मुताबिक खेत में घास लेने के लिए साइकिल से गया हुआ था। जब काफी देर तक घर वापस नहीं आया तो परिजनों ने युवक की खोजबीन शुरू की। युवक के कपड़े पर चप्पल नाले के पास मिले हैं, जो परिजनों की तलाश करने पर युवक का शव नाले में मिला। फिलहाल उत्तर प्रदेश की खबरों में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।